अगर बेटा बाप के कंधे तक आने लगे तो बेटे को समझ लेना चाहिए कि जिस कंधे पर बैठ करके मेला देखा था, अब उस कंधे का कर्ज चुकाने का समय आ चुका है। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 3 February के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 3 February 2021 को बुधवार है। आज के विशेष उपाय में जीवन के कुछ सूत्र जो कोरोना और लॉकडाउन ने हमें सिखाए हैं, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत 2077 का माघ कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज षष्ठी तिथि है, दोपहर के दो बजकर के बारह मिनट तक, उसके बाद में सप्तमी आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र चित्रा नक्षत्र है, रात को नौ बजकर के छह मिनट तक, उसके बाद में स्वाति नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। और आज चंद्रमा कन्या राशि में सुबह नौ बजकर के उनपचास मिनट तक, उसके बाद में तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। आइए अब बात करें राहु काल की। आज दोपहर 12 बजे से लगा करके एक बजकर के तीस मिनट तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय कोई शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। अब मैं जो मुहूर्त बता रहा हूं, शुभ चौगड़े मुहूर्त, उसमें सारे शुभ कार्य किए जा सकते हैं। यह समय काल है प्रातःकाल सात बजकर के पच्चीस मिनट से लगा कर दस बजकर के पच्चीस मिनट तक और वापस शाम को पाँच बजकर के पचपन मिनट से लगा करके सात बजकर के पच्चीस मिनट तक। तो इस समय काल में आप सारे शुभ कार्यों का आरंभ कर सकते हैं। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। दक्षिण दिशा और पश्चिम दिशा में यात्रा करना शुभ रहेगा, भाग्यशाली रहेगा। वहीं उत्तर दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा, ऐसी स्थिति में इस दिशा में उत्तर दिशा में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यक है, जरूरी है, तो फिर आप तिल खा करके यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। ये दिशा शूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, सस योग, केंद्रुम भंग योग, वरिष्ठ योग, वेसी योग, शंख योग, भारती योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग का साथ मिलेगा। यदि आपके पास में अपनी राजयोग की कुंडली है तो आसानी से समझ सकते हैं कि आपकी कुंडली में कितने शुभ योग हैं, कितने अशुभ योग हैं, कितने मिश्रित योग हैं और ऐसी स्थिति में आपकी कुंडली को कितना बल मिल रहा है या आप कितने शक्तिशाली हैं।
जितने ज़्यादा शुभ योग, जितने ज़्यादा महायोग, उतनी ही बलवान कुंडली और उतना ही व्यक्ति का, जातक का जीवन भी भाग्यशाली रहेगा, या ये बोल सकते हैं सुख सुविधाओं से भरा पूरा रहेगा। यदि आप चाहते हैं कि आपकी भी राजयोग की कुंडली हो तो ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर सिर्फ संपर्क करना है, आपको घर बैठे हुए आपकी राजयोग की कुंडली प्राप्त हो सकती है। आइए अब बात करें लाख रुपए की। कुंवार करेला कातक दही, मरो न तो परहो सही, ये कहावत है एमपी की। बुजुर्गों की इस कहावत में स्वास्थ्य संबंधित सलाह है। हिंदी माह जो क्वार माह होता है उसमें करेले का सेवन और कार्तिक माह में दही का सेवन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो सकता है। मरहो न तो परहो सही, अर्थात इस तरह के खान पान से मरने लायक बीमार तो नहीं होंगे, परंतु बिस्तर पकड़ने के हालात जरूर बन जाएंगे। तो ये हमारे बुजुर्गों ने कुछ कहावतें भी बनाई हुई है और उसमें आपको सलाह भी दी हुई है, तो ये आप मान सकते हैं, इसका पालन आप कर सकते हैं। आइए अब आरंभ करते हैं aaj ka rashifal 3 February 2021 के लिए। सबसे पहले आरंभ करेंगे मेष राशि से, लेकिन एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं कि आज सूर्योदयकालीन जो चंद्रमा है वो तो कन्या राशि में रहेंगे, नौ बजकर के पचास मिनट पे चंद्रमा तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। इसलिए मैंने संपूर्ण राशिफल आज का जो दैनिक राशिफल है उसको तुला राशि के आधार पर ही कैलकुलेट किया है, क्योंकि लगभग दिन का मैक्सिमम पार्ट तुला राशि में ही रहेगा। इसलिए जो स्टार्टिंग के 3 घंटे हैं उनको आप ये समझिए कल का जो चंद्रमा था वो उसके अनुसार रहेगा। तो अब आगे की बात करते हैं। मेष राशि के लिए राशि से सेवंथ हाउस में चंद्रमा रहेगा और यह चंद्रमा शुभ माना जाएगा। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपके लिए 100% पॉजिटिव है। ऐसी स्थिति में आप जो पार्टनरशिप में काम करने वाले लोग हैं वो आज अपनी सौदेबाजी में, अपने कामकाज में या अपने रिश्तों में सुधार पाएंगे और जो भी आज लेन देन करेंगे उनमें बहुत अच्छा आपको गेन होने वाला है। जो सरकारी लेन देन में है, गवर्नमेंट सप्लाईज में है या गवर्नमेंट एजेंसीज में काम करते हैं उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। और साथ ही साथ जो गवर्नमेंट की योजनाओं से, सरकारी योजनाओं से लाभ कमाना चाहते हैं उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आपको सरकारी योजनाओं की जानकारी हो सकती है या कोई उनको बिजनेस डील से संबंधित आप जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं, जिज्ञासा की पूर्ति हो सकती है या किसी एक्सपर्ट से मिल सकते हैं और उससे आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल सकता है, समाधान मिल सकता है। रिसोर्सेज से, स्तोत्र से आपको फायदा होगा, सम्मान और प्रतिष्ठा मिलेगी, बहुत ज़्यादा खुशी भी मिलेगी और साथ ही साथ आज का दिन सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए, संतुष्टि के लिए, अच्छे खाने पीने के लिए या फिर ये बोल सकते हैं बहुत अच्छी फैमिली लाइफ के लिए जाना जाएगा।
आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से सिक्स हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ मिल रहा है जो शुभ नहीं है। अष्टक में 24 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव 33% वीक बना देता है। लेकिन फिर भी 67% पॉजिटिव में सभी प्रयास सफल होंगे। जो फाइनेंशियल गेन के लिए ट्राई करेंगे उनको वो गेन होगा। जो अपने कॉम्पिटिटर से आगे निकलना चाहते हैं या दुश्मनों का सामना करना चाहते हैं, कोई भी जो वाद विवाद है उसको सुलझाना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन शत्रुनाश का दिन है। जो अपनी बीमारी से राहत पाना चाहते हैं या अच्छा जो इलाज चाहते हैं उनके लिए रोगनाश के लिए आज बहुत अच्छा समय है। और जो कुछ नया काम स्टार्ट करना चाहते हैं, कोई डेयरिंग करना चाहते हैं, उनके लिए आज सौभाग्यशाली दिन है। आज के एफर्ट से, आज के प्रयासों से आपकी ख्याति बढ़ेगी, यश बढ़ेगा, एप्रिसिएशन मिलेगा और साथ ही साथ आपके दोस्तों की संख्या में भी इंप्रूवमेंट आएगा। और या फिर जो यंगस्टर्स हैं वो अट्रैक्शन में दोस्तों के साथ में घूम फिर करके आनंद उठाएंगे। आज का दिन सांसारिक सुख के लिए, सुखी पारिवारिक जीवन के लिए और बहुत अच्छी यात्रा के लिए है। हाउसवाइफ्स के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा सुखद है। तो वहीं स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन कुछ न कुछ सीखने का है, डाउट से क्लियर करने का है या अपने आप को बहुत कंफर्टेबल बनाने का है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद रहेगा। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने वाला होता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक में 32 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव और 50% वीक बना देता है। ऐसी स्थिति में आज के दिन आपको बहुत सोच समझ करके काम करना पड़ेगा। स्पेशली जो पैसों का लेन देन है उसमें आपको लापरवाही कहीं ना कहीं नेगेटिविटी दे सकती है, बहुत बड़ा लॉस भी दे सकती है। इन्वेस्टमेंट से आज के दिन बचना चाहिए, चाहे जुए में, सट्टे में, स्पेकुलेशन में, फ्यूचर ट्रेडिंग में आप कोई भी ढंग से इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये दिन आपके लिए सुखद नहीं है। फिर जो लोग भी कहीं ना कहीं प्रेम प्रसंगों में हैं, रिलेशनशिप में हैं, उनके लिए भी आज का दिन कोई न कोई नेगेटिविटी के हिस्से में जा सकता है। अर्थात मोह जाल में, बुरी आसक्ति में फंस करके आप कुछ न कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसके लिए आपको माफ़ नहीं किया जा सकता और बदनामी हो सकती है या कोई साजिश का शिकार हो सकते हैं। इससे आपको बचने की सलाह दे रहा हूं। राशि से पांचवां चंद्रमा, मानसिक जो कार्य होते हैं, प्लानिंग के कार्य होते हैं, बुद्धि बल के कार्य होते हैं, आईटी प्रोफेशनल्स हैं या जो सॉफ्टवेयर से संबंधित लोग हैं, उनके लिए आज का दिन फिर भी बहुत ज़्यादा बेटर है। बहुत सी आज समस्या आएंगी, ऑब्स्टिकल्स आएंगे, लेकिन उनका समाधान आप अपने बुद्धि से, अपनी टैक्टिक से या अपनी प्लानिंग से निकाल पाएंगे, उनसे बच भी पाएंगे।
बच्चों की बीमारी या बच्चों की जो भी काम है, शरारतें हैं, नुकसान है, उनसे ज़रूर आपको परेशान होना पड़ सकता है। लेकिन साथ ही साथ जो भी आज के दिन प्रोजेक्ट है या जो आपका काम है, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, जो भी है, वो स्थिति में आज आप काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं, बहुत कुछ नया कर सकते हैं या जो बैकलॉग है उसको निपटा सकते हैं। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा सुखदायक तो नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से जरूर अधिमित्र तारा का साथ मिल रहा है जो कि शुभ है और अष्टक वर्ग में 30 डॉट है। यह कॉम्बिनेशन आपको सपोर्ट कर रहा है 67% तक, लेकिन 33% फिर भी, वन थर्ड फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। राशि से चौथा चंद्रमा व्यक्ति को दिमाग और शरीर दोनों से दुखी करता है, दोनों से परेशान करता है, इसीलिए मेंटली टॉर्चर के लिए फेमस बोला जाता है राशि से फोर्थ हाउस में चंद्रमा। यहां पर आकर के आप mentally stress, mentally torture, unstability या ये बोल सकते हैं वेवरिंग थॉट के शिकार हो सकते हैं, कंफ्यूज में हो सकते हैं। शक्तिशाली लोगों से, घर के बुजुर्गों से, समाज के बड़े लोगों से व्यर्थ में ही आप उलझ सकते हैं, बहसबाजी कर सकते हैं और ऐसी स्थिति में आपका समय खराब है, इसलिए आपको कोई भी अप्रिशिएट नहीं करेगा, आपको कोई भी अच्छा नहीं मानेगा और इमेज आपकी ही खराब होगी। राशि से चौथा चंद्रमा नुकसान भी करवाता है, चाहे घर में सामान चोरी हो जाए, खो जाए, आप खुद रख करके भूल जाएं, ऐसी स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। माताजी के साथ में आर्ग्यूमेंट ये हो सकता है, या उनके स्वास्थ्य को लेकर के उनकी जो भी बातें वो बोल रही हैं उनको सोच करके, उनको सुन करके आपको दुख हो सकता है, लेकिन उनकी सेहत को लेकर के आपको सावधान रहना पड़ेगा और साथ ही साथ व्यर्थ की बहसबाजी से भी आपको बचना पड़ेगा, क्योंकि आप जो भी बोलेंगे, जो उन्होंने मानस बनाया हुआ है उनसे पीछे तो वो हटेंगी नहीं। जो उन्होंने सोच के रखा हुआ है वो सब कुछ आपको उन्होंने बता दिया, उसको मानना ही पड़ेगा। आज के दिन आपका जो भी जॉब है, आपका कैरियर है, आपका बिजनेस है, उसमें आपको असुविधाएं बहुत होंगी, ऑब्स्टिकल्स बहुत आएंगी, आप एफर्ट बहुत करेंगे फिर भी जो रिजल्ट आएंगे वो सेटिस्फाइड नहीं करेंगे। जो लोग भी रिलेशनशिप में हैं या बहुत गहरे अटैचमेंट में हैं उनको आज के दिन संदेह की नज़र से देखा जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। जहां तक संभव हो आपको फेस टू फेस मिलने से बचना चाहिए। आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी मित्र तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 22 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% बेटर बना देता है, पॉजिटिव बना देता है।
जो ये चंद्रमा है राशि से ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड है, अर्थात एक्सपेंसेस का अधिपति है, पराक्रम से संबंध जोड़ रहा है। ऐसी स्थिति में जरूर आपको धन और संपत्ति से या कोई भी कमीशन एंड ब्रोकरेज से, अपने बाहुबल से, इन्वेस्टमेंट से गेन मिल सकता है, सपोर्ट मिल सकता है और स्पेशली सपोर्ट मिल सकता है आपके कलीग्स के, आपके फ्रेंड सर्कल से, आपके सीनियर से, आपके छोटे भाई बहनों से। आज का दिन आपके लिए बहुत बेहतरीन सपोर्ट का भी है। जान पहचान के सेक्टर में, जान पहचान के सर्कल में वृद्धि हो सकती है और जिस व्यक्ति का सर्कल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा बलवान है, वो व्यक्ति शत्रुओं पर भी, अपने विरोधियों पर भी बहुत अच्छे ढंग से कंट्रोल कर सकता है, उन पर विजय प्राप्त कर सकता है। और साथ ही साथ आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। घर और घर के बाहर आप सब तरफ यश पाएंगे, सपोर्ट पाएंगे और खुशी और आनंद का सामना करेंगे। भावुकतावश बहुत लोग आज अट्रैक्शन में दोस्ती को कबूल भी करेंगे और खुश होंगे। राशि से तीसरा चंद्रमा नया इन्वेस्टमेंट करने के लिए भी या जो इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी आपने किए हुए हैं उसको इनकैश करने के लिए भी जाना जाता है। ये दिन आपके फाइनेंशियल गेन के लिए, बाहुबल के लिए, कोई प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने वाला है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से प्रत्यारी तारा का साथ मिल रहा है जो कि शुभ नहीं है। अष्टक में 22 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव और 50% वीक बना देता है। ऐसी स्थिति में आज के दिन आपको एफर्ट ज़्यादा करने पड़ेंगे और जो भी एफर्ट करेंगे उसमें ऑब्स्टिकल्स भी आएंगे, अड़चने भी आएंगी, आपका काम बार बार रुकेगा, उसको धक्का मारना पड़ेगा। मेंटली बहुत एब्सेंट हो जाएंगे, बहुत परेशान हो जाएंगे, लेकिन फिर भी अल्टीमेटली आपको इन प्रॉब्लम से, इन ऑब्स्टिकल्स से जूझना ही पड़ेगा और आपके पास कोई रास्ता नहीं है। और यदि आप अपने आप को हैंडओवर कर दिए नहीं मुझसे तो नहीं संभलता है, तो फिर बहुत जल्दी, बहुत स्पीड में आप डाउनफॉल का शिकार हो सकते हैं। तो आपको फाइटर बन करके रहना पड़ेगा और उसमें ही आपकी जीत है। फाइनेंशियल गेन के चांसेस यहाँ कम है, पैसा फंसने के चांसेस ज़्यादा हैं, फाइनेंशियल लॉस के चांसेस ज़्यादा हैं, मान सम्मान या प्रतिष्ठा की हानि हो सकती है, अपमान होने की स्थिति आ सकती है। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा व्यक्ति को पाप कार्यों की ओर, दुराचार की ओर प्रवृत्त करता है, अट्रैक्ट करता है, उससे बचना चाहिए। व्यस्तता ज़्यादा रहेगी, उलझन भी बहुत ज़्यादा रहेगी और ऐसी स्थिति में थकान भी बहुत ज़्यादा रहेगी। और अनचाहे खर्चे आज बहुत परेशान करेंगे, जिसका आपने प्लानिंग नहीं की थी, जो आपने सोचा नहीं था, वहाँ पर जाकर के वो एक्सपेंसेस हो रहे हैं जो कि वेस्ट हैं, जिनका आपके कैरियर से लेना देना नहीं है, लेकिन वो एक्सपेंसेस करने जरूरी है क्योंकि आपको कामकाज को आगे बढ़ाना है।
आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विद्यमान है, ये बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है और ये चंद्रमा राशि से टेंथ हाउस का अधिपति अर्थात कर्म का अधिपति होकर के आपकी राशि से संबंध जोड़ रहा है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ मिल रहा है जो शुभ नहीं है। अष्टक वर्ग में 34 डॉट है, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67 परसेंट पॉजिटिव और 33 परसेंट वीक बना देता है। लेकिन फिर भी आज आप जो भी प्रयास करेंगे भाग्य का सपोर्ट भी मिलेगा, आपकी इनकम भी बढ़ेगी और जो भी कामकाज आपके अटके हुए हैं उनको आज जरूर हाथ में लेना चाहिए, क्योंकि आपके कामकाज को पूरा होने के लिए, सफलता के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा शुभ है। शुभ संयोग उपस्थित होंगे या जो आप कंफर्टेबल सिचुएशन चाहते हैं वो कंफर्टेबल सिचुएशन आपको मिल पाएगी। आज का दिन सक्सेस के लिए, अच्छी यात्रा के लिए या सक्सेसफुल यात्रा के लिए जाना जाएगा और जहां पर भी जाएंगे आपका वेलकम होगा। उन्नति, प्रगति, अचीवमेंट और प्रोग्रेस के लिए आज का दिन आपके लिए बेटर है। रोगों से आपको राहत मिलने वाली है। सभी प्रकार के सांसारिक सुख, आनंद, संतुष्टि और बहुत अच्छी नींद आज आपका इंतजार करेगी। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 47 डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपके लिए 67 परसेंट बचाव का है, 33 परसेंट फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में अनचाहे खर्चे, अनावश्यक खर्चे या फालतू खर्चे जहां पर कोई ज़रूरत नहीं थी उसके बावजूद भी आप खर्च करेंगे, ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करेंगे और आप ऐसी शॉपिंग करेंगे जिसके लिए आपने सोचा था कि ऐसी चीज़ों पर मैंने एक्सपेंसेस नहीं करना है, लेकिन फिर भी जब शॉपिंग करते हैं उस समय भूल जाते हैं। हेल्थ से भी आज आपको बेचैनी हो सकती है या ये बोल सकते हैं हेल्थ आज आपको परेशान कर सकती है, एनर्जी लेवल को डाउन कर सकती है और जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं उनके लिए आज का दिन अनकंफर्टेबल है, उनको आज रेस्ट करनी पड़ेगी। जो लोग लापरवाही से गाड़ी चलाते हैं, लापरवाही से मोबाइल देखते हुए ही घूमते रहते हैं इधर इधर, उनको चोट और दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है। आंखों को लेकर के भी परेशान होना पड़ सकता है और साथ ही साथ आज के दिन आपके अंदर गुस्सा, विवाद या ये बोल सकते हैं ईर्ष्या वर्ष आज जो सामने दिखाई देगा उस पर अपनी भड़ास निकालने का प्रयास करेंगे और आप खुद ही एक प्रकार से कटघरे में आ जाएंगे, आप खुद ही दोषी बन जाएंगे। संबंधियों से, परिवारजनों से विवाद हो सकता है, कोई गलतफहमी के कारण आपको अपमानित किया जा सकता है या ये बोल सकते हैं कि आज का दिन आप वाद विवाद करके, बहसबाजी करके आप खुद ही फंस जाएंगे। आपको उससे बचने की सलाह दे रहा हूँ। जो भी आज यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा बेटर नहीं है। डर और बेचैनी सारे दिन आपका साथ रहेंगी या साथ रखेंगी।
आज का लकी कलर है पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक में ट्वेंटी थ्री डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है, बेटर बना देता है। जो जो भी प्रयास करेंगे, चाहे आप छोटे से छोटे दुकानदार हैं या बड़े से बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आज के दिन आप जो भी एफर्ट करेंगे, जो भी मीटिंग करेंगे, जो भी आप लेन देन करेंगे, उसमें आपको बहुत ज़्यादा बेहतरीन गेन होने की संभावना है। अर्थात आज के दिन जो मजदूर वर्ग है वो भी खाली नहीं बैठेगा, उनको भी कामकाज मिलेगा। जिनके पास में नौकरी नहीं है, जो जॉबलेस हैं, उनको आज ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ऐसे में आज के दिन जो भी इंटरव्यू देंगे, वॉक इन इंटरव्यू हो सकते हैं, जस्ट ट्राई कर सकते हैं, किसी की जान पहचान के थ्रू जा सकते हैं, लेकिन आज खाली हाथ घर पे नहीं लौटेंगे। आपकी लाइफ स्टाइल में इंप्रूवमेंट आएगा। जो बिजनेसमैन है उनको फाइनेंशियल गेन या ये बोल सकते हैं बहुत अच्छा टर्नओवर हो सकता है। आज के दिन बहुत व्यस्त रह सकते हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों की जुडिशरी मैटर में काम है, ये कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई काम है, उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। यंगस्टर्स के लिए फ्रेंड के साथ में मटर गश्ती करने का या अच्छा टाइम स्पेंड करने का दिन है। जीवन में आज के दिन सुख की बातें आप सोच सकते हैं। आज स्थितियां कंफर्टेबल ज़्यादा रहेंगी। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में चंद्रमा विराजमान है, अर्थात कर्म स्थान में चंद्रमा विराजमान है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक में ट्वेंटी सिक्स डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। ये कॉम्बिनेशन हंड्रेड परसेंट चंद्रमा को पॉजिटिव बना रहा है। ऐसी स्थिति में आपके बिजनेस में, आपके कैरियर में, आपके जॉब में हर तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगा, सक्सेस मिलेगी। आपके साथी या आपके सीनियर्स आपको सपोर्ट करेंगे या आपका मार्गदर्शन करेंगे। नए नए कार्यों में, नए प्रोजेक्ट में, नई प्लानिंग में, नए स्टार्टअप में आज आपके अंदर साहस जागेगा या ये बोल सकते हैं आपको कोई न कोई ऐसी राह मिल जाएगी जिससे बहुत तेजी से आप आगे बढ़ पाएंगे। आपके पारिवारिक जीवन में, दाम्पत्य सुख में आज स्थिति बहुत ज़्यादा सुखद रहेगी, क्योंकि सप्तम भाव से सुख भाव राशि से टेंथ हाउस होता है। कोई न कोई ऐसी वस्तु की प्राप्ति हो सकती है जो आप सिर्फ सोच रहे थे, चाहे वो शॉपिंग हो सकती है, आपके लिए घड़ी हो सकती है, कोई कार हो सकती है, कोई व्हीकल हो सकता है, मोटरसाइकिल हो सकती है, या कोई पोजीशन हो सकती है, कोई पोस्ट हो सकती है, उस इच्छित वस्तु की प्राप्ति हो सकती है। अधिकारों में वृद्धि हो सकती है। आज का दिन आत्मविश्वास का है, आज का दिन अच्छे पद और प्रतिष्ठा का है, या कोई न कोई गिफ्ट मिलने की संभावना है, और खुशी, आनंद, संतुष्टि और सम्मान, ये सब कुछ आज आपकी झोली में होंगे। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है।
ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा कल्याणकारी तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 28 डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव 33% वीक बना देता है। आज के दिन यदि आप जॉब करते हैं तो मैनेजमेंट से परेशान हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा भयभीत हो सकते हैं, दुखी हो सकते हैं, क्योंकि आप प्रेशर में काम कर रहे हैं। और यदि आप गवर्नमेंट कर्मचारी हैं तो गवर्नमेंट की योजनाओं से, कोई नोटिस से या कोई नए कानून से आप परेशान हो सकते हैं, या फिर आप भयभीत हो सकते हैं, डर सकते हैं, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा ये जानबूझ करके आपको निकालने के लिए स्थितियां निर्माण हो रही है। सब मिला करके आज का दिन आप प्रेशर में काम करेंगे, डर करके काम करेंगे। चाहे बहुत से लोग मार्केट के जो भी रूमर्स हैं, अफवाहें, उनसे डर करके काम करें, लेकिन आज का जो एनवायरनमेंट है वो जरूर डर रहेगा या आपको डराने वाला रहेगा, भयभीत करने वाला रहेगा। और ऐसे में कोई भी नया काम करें बिजनेस में, बहुत सोच समझ के करें, चाहे वो डील करना है तो सोच समझ के करें। और आने वाले दिन में जब वृश्चिक राशि का चंद्रमा आ जाएगा, शुक्रवार को 5 February 2021 को दोपहर में बारह बजकर के पैंतालीस मिनट से आगे के आपके लिए 4 दिन बहुत ज़्यादा शुभ है, बहुत बेहतरीन है, उसका आप फायदा उठा सकते हैं। संतान के साथ में मतभेद हो सकते हैं या आप संतान के साथ में बहसबाजी हो सकती है, वो गैर जिम्मेदाराना व्यवहार कर सकती है या नुकसान करके भी बच्चों की तरह व्यवहार कर सकती है। और ऐसे में आपको अपने ऊपर ज़्यादा बोझ लादना पड़ेगा, ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा, सारी जिम्मेदारी आपको उठानी पड़ेगी और इसलिए आप बहुत ज़्यादा थकान भी आ जाएगी, व्यस्तता भी आ जाएगी और ऑब्स्टिकल्स का सामना भी करना पड़ेगा। मानसिक उलझन या परेशानी, अनचाहे खर्च आपको छाती में दर्द या बहुत ज़्यादा बेचैनी दे सकते हैं। जो आज यात्रा पर हैं उनको सावधान रह करके यात्रा करनी चाहिए, क्योंकि यात्रा में असुविधाएं ज़्यादा हैं। आज का लकी कलर है सिल्वर कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 4। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। यों भी नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का साथ अष्टक में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% नेगेटिव है, 33% ही सपोर्टिव है। ऐसे में आपको आज अपने ऊपर भी कंट्रोल रखना पड़ेगा, मुंह पर भी कंट्रोल अर्थात अपनी भाषा पर भी कंट्रोल रखना पड़ेगा। उसी ढंग से सावधान रह करके आप दिन निकालेंगे तो सेफ रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। क्योंकि आज के दिन आप वाद विवाद में, लड़ाई झगड़े में बहुत ज़्यादा हावी होने का प्रयास करेंगे और ऐसी स्थिति में आप ही फॉल्ट में आ जाएंगे। आकस्मिक आपदाएं या विपत्तियां, कानूनी मामलों से आज आप परेशान हो सकते हैं, उसमें फंस सकते हैं। इसलिए ऐसी सिचुएशन से, मारपीट से, लड़ाई झगड़े से, वाद विवाद से बचना चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। आप पर झूठे इल्जाम लगाए जा सकते हैं आज।
घर वालों से, जीवन साथी से या आपके पेरेंट्स से, संतान से विवाद हो सकता है, बहसबाजी हो सकती है और वो बहसबाजी बहुत हद से ऊपर बढ़ सकती है। और ऐसे में लोग ही आपकी निंदा करेंगे, घर वाले तो निंदा करेंगे ही करेंगे, आस पड़ोस वाले भी आपको नेगेटिव पर्सन ही समझेंगे, अर्थात आपकी बुराई ही करेंगे। जो लोग अस्थमेटिक हैं उनको तो बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है। जोर जोर से बोल करके, लड़ाई झगड़ा करके आप अपनी जो स्थिति है उसको ख़राब कर सकते हैं, आप और ज़्यादा प्रॉब्लम में आ सकते हैं, श्वास की समस्या आपकी होने से हॉस्पिटलाइज होना पड़ सकता है। और या फिर खाने पीने के मामलों में आप आज दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। दस्त और बवासीर आपको बहुत ज़्यादा दुखी कर सकती है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। जीवन के कुछ सूत्र जो कोरोना और लॉकडाउन ने हमें सिखा दिए, इनसे सीख करके आगे का जीवन जिया जाए तो शायद जीवन आसान हो जाएगा, सरल हो जाएगा। हमेशा चार से छः महीने के खर्च के लायक नकद रुपए और राशन घर पर रखना चाहिए, जिससे अगर कोई भी लॉकडाउन जैसी परिस्थितियां आ जाए तो पैसों का और राशन का अभाव नहीं हो। दूसरा पॉइंट, लॉकडाउन ने हमें सिखा दिया है कि जीवन जीने के लिए बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं है। सब्जी रोटी का खर्च बहुत कम होता है, खर्च तो लाइफस्टाइल का होता है। अगर जीवन से बैंकों की किस्तें और बच्चों की एजुकेशन का अनाप शनाप खर्च निकाल दिया जाए तो कभी पैसों के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए लोन लेने के बजाय जितना है उसमें सादगी के साथ में खुश रहना सीखें। पैसा सिर्फ अभिमान देता है, अहंकार देता है। अगर पैसा सब कुछ होता तो कोरोना से मरने वाले बिना कफन के नहीं जाते। कोरोना से मरने वाले लाखों लोगों ने कभी नहीं सोचा होगा कि वे इतनी जल्दी जल्दी तड़फ तड़फ करके मर जाएंगे। ऐसी कोई दवाई ही नहीं होगी जिसको वो अपने जीवन काल में संचित करोड़ों रुपए से खरीद ना पाएंगे। इसलिए जीवन के हर पल को अपने रिश्तेदारों के साथ में, अपने परिवारजनों के साथ में हमेशा हंसी खुशी से जीना चाहिए, ये सोच कर कि मौत कभी भी आ सकती है। इसलिए जो पॉजिटिव रह सकते हैं, जो अच्छा कर सकते हैं, वो जो लाइफस्टाइल अच्छी जी सकते हैं, उसको जीने का भरसक प्रयास करना चाहिए। आइए अब बात करें चौथी सीख की। लाइफ में, जीवन में लंबी लंबी योजनाएं नहीं बनाएं, क्योंकि जीवन का कोई भरोसा नहीं है। कोरोना ने सिखा दिया है कि नेचर के सामने, प्रकृति के सामने मनुष्य बहुत छोटा है। सीख नंबर पांच, जीवन कब खत्म हो जाए कोई कुछ नहीं कह सकता। जिस तरह से आज हर व्यक्ति, हर मनुष्य मौत के खौफ में जी रहा है, यह उसका प्रमाण है। अतः हर व्यक्ति को, हर जातक को मिलजुल करके रहना चाहिए, किसी से दुश्मनी वैर भाव नहीं रखें। सीख नंबर छह, हमेशा अच्छे कर्म और समाज सेवा ही साथ जाती है, धन की कोई औकात नहीं है। अगर धन और रुतबे से ही सब कुछ मिल जाता तो आज अमेरिका में आठ लाख लोग कोरोना के मरीज नहीं होते।
इसलिए धन के पीछे भाग करके, रुपए पैसे के पीछे भाग करके, प्रॉपर्टी या रुतबे के पीछे भाग करके, अभिमान को संचित करने के बजाय भगवान को साक्षी मान करके दीनहीन की सेवा में अधिक से अधिक समय लगाना ही सर्वश्रेष्ठ है। सीख नंबर सात, कोरोना ने सिखा दिया है कि हमारे सनातन धर्म की सभी मान्यताएं वैज्ञानिक है। हमारे सनातन धर्म का मजाक बनाने वाले सारे विकसित देश आज वही करने का प्रयास कर रहे हैं जो हमारे धर्म ने हमको सिखाया था। इसलिए शेष जीवन को धर्म के आदर्शों के अनुसार जिए, क्योंकि धर्म ही सब कुछ है और सब कुछ रहेगा। और इसीलिए हमेशा पॉजिटिव बने रहिए, लेकिन कोरोना में नेगेटिव बने रहिए। ये तो था aaj ka rashifal और आज की विशेष सीख या विशेष उपाय। यदि आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, क्योंकि इस समय महामारी और महामंदी में लगभग सारे जो सेक्टर्स में हम लोग विजिट करते थे, जो शेड्यूल हमारा बनता था, उसको हमने बहुत मिनिमाइज कर दिया है, बहुत कम कर दिया है, या ये बोल दीजिए पोस्टपोन कर दिया है। आने वाली छः से लगा करके आठ February तक मैं दिल्ली में मिलूंगा। ज्यों-ज्यों आगे शेड्यूल बनता जाएगा, कौन सी सिटी में बनेगा ये फ्यूचर में देखा जाएगा। लेकिन यदि आप अपने घर बैठे ही अपनी कुंडली का विश्लेषण चाहते हैं, समस्याओं का समाधान चाहते हैं, भविष्य में झांकना चाहते हैं, आपका गोल्डन टाइम पीरियड कब है ये जानना चाहते हैं, या जो आपने सपना देखा है उस सपने को साकार करने के लिए कौन सा रास्ता होना चाहिए, या आपकी कोई जिज्ञासा है, आपकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है, जो भी समस्याएं उनके लिए आपकी जन्म कुंडली जिम्मेदार होती है और उनसे ही मार्ग ढूंढा जा सकता है, उससे ही जो भी उपाय है वो ढूंढे जा सकते हैं। और ऐसी स्थिति में आपको अपनी जन्म कुंडली के विश्लेषण के लिए अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ेगा और उसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर है वो ही जिम्मेदार रहेंगे, उस पर संपर्क करना है। और जो भी टीम मेंबर फ़ोन उठाएंगे वो आपकी पूरी पूरी हेल्प करेंगे अपॉइंटमेंट बुक करने से लगा करके बात करवाने तक। तो जो भी आपके प्रश्न होंगे उन सब का मैं जवाब दूंगा और साथ ही साथ जो भी उपाय होंगे वो भी आपको बतलाऊंगा। आज इस एपिसोड को यहीं समाप्त करते हैं और मैं हमेशा की तरह कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। आप अपने पूरे परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।